ओके सो अभी तक आप लोग ने मेरे चैनल पे काफ़ी ज़्यादा हेयर स्पा से रिलेटेड वीडियो देखे होंगे, जो हेयर फॉल और एंटी Dandruff से रिलेटेड थे। बट आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है तो चलिए देखते हैं। आज हम लोग लेकर आए हैं लॉरियल का हेयर स्पा जो कि काफ़ी ज़्यादा Dandruff को कंट्रोल करता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं हेयर्स चेक कर रहा हूँ कि हेयर्स कितने ज़्यादा ड्राई हैं और स्कैल्प में ड्राइनेस है या फिर ऑयलनेस है, ये पूरी तरह से आप लोग को चेक कर लेना है, जिसके अकॉर्डिंग हम करेंगे हेयर स्पा। तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि आज का हेयर स्पा काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। इसमें जो भी प्रोडक्ट मैं यूज़ करने वाला हूँ वो लॉरियल का है और शायद से आप लोग ने ये हेयर स्पा पहले कभी किया हो या फिर नहीं किया हो तो इस वीडियो को देखने से आप लोग को पता चल पाएगा कि आप क्या-क्या गलतियाँ करते हो और आप लोग को क्या नहीं करना चाहिए जिससे हमें अच्छा रिजल्ट मिले। तो सबसे पहले हम लोग शैम्पू वॉश कर रहे हैं, तो जब तक शैम्पू वॉश हो रहा है फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर नए व्यूअर्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much. तो लाइक भी कर लीजिए, क्योंकि लाइक करने से आप लोग का प्यार मुझे दिखाई देता है, जिससे कि मुझे पता चलता है कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं वीडियो। तो लाइक कर लिए तो थैंक यू सो मच. तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो मेरे पास एम्प्यूल्स है लॉरियल का purify concentrate anti dandruff ampoules, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट देता है और Dandruff को पूरी तरह क्लीन करता है। तो चलिए दिखाता हूँ मैं आप लोगों को किस तरह इसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम लोग यूज़ करेंगे एम्प्यूल्स, और एम्प्यूल्स को हमें लगाना है स्कैल्प में। तो स्कैल्प में आप लोग को कैसे लगाना है तो ये देखिए आप लोग, पहले आप लोग देख सकते हो कि इसमें एक बॉक्स में आप लोग को सिक्स टाइप के एम्प्यूल्स मिलेंगे, जो कि हमें एंटी Dandruff को पूरी तरह से क्लीन करने का काम करेगा। तो देखिए हमने एक छोटी सी शीशी निकाल ली है और इसे हम यूज़ करेंगे। आप लोग को Dandruff से रिलेटेड जो भी वीडियोस चाहिए मैं काफ़ी ज़्यादा लेकर आया हूँ, बट ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो देखिए मैंने इसे ले लिया पूरा बाउल में, और इस बाउल को आप लोग को डायरेक्टली स्कैल्प में नहीं लगाना है, क्योंकि अगर डायरेक्ट लगाएंगे तो एम्प्यूल्स का जो भी सीरम जो हमने निकाला है अभी वो हेयर्स में अच्छी तरीके से स्कैल्प में लग नहीं पाएगा। तो इसमें हम लोग यूज़ करेंगे लॉरियल का क्रीम बाथ, जो कि स्कैल्प पर हमें प्रॉपर तरीके से लग पाएगा। तो आप लोग को पता है कि जो हमारा क्रीम बाथ है वो हम स्कैल्प में नहीं लगाते, बट जब आप लोग एम्प्यूल्स मिक्स करोगे तो आप लोग स्कैल्प में लगा सकते हो, उसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है स्कैल्प पे। तो जैसे कि मैंने बताया कि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहना दोस्तों, ताकि आप लोग को कोई भी नॉलेज मिस ना हो। तो देखिए मैंने स्कैल्प में लगाना शुरू कर दिया है, स्टेप बाय स्टेप जैसे पार्टीशन निकालते हुए हम लोग यूज़ करते हैं स्कैल्प में, उसी तरह आप लोगों को लगाना है फ्रंट में, देन उसके बाद में बैक साइड में। पूरी तरीके से लगा लेने के बाद आप लोग को क्या करना है तो वीडियो को देखते रहिए। और दोस्तों मेरे जो भी हेयर कट से रिलेटेड वीडियोस आते हैं उस पर आप लोग काफ़ी ज़्यादा प्यार दिखा रहे हो, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत सारे अभी हेयर कलर के, हेयर कट्स के और हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं, तो आप लोग इसी तरह मेरे वीडियो पे बने रहिए, ताकि आप लोग को जो भी नॉलेज मैं दे सकूं वो आप लोग लेते रहिए, ताकि आप लोग का भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो। और शेयर करिए ताकि जो दूसरे लोग हैं जिन्हें नहीं पता है उनका भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो पाए। तो चलिए हम आ चुके हैं बैक साइड में, और उसे बैक साइड में भी हम सेम जैसे स्कैल्प में लगा रहे हैं पार्टीशन निकालते हुए उसी तरह आप लोग को लगाना है। वीडियो देखने के बाद भी बहुत लोगों का डाउट हो जाता है कि किस तरह हमें यूज़ करना है, तो आप लोग को जो भी डाउट क्लियर करना हो, मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, वहाँ पर आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हो, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब हम वापस से क्रीम बाथ निकाल रहे हैं और ये क्रीम बाथ हम लोग यूज़ करने वाले हैं लेंथ पर। तो अब सिर्फ हमें क्रीम बाथ यूज़ करना है, इसमें जो भी हमारा एम्प्यूल्स था उसमें का जो भी लिक्विड था उसे आप लोग को मिक्स नहीं करना है। बस आप लोग को क्रीम बाथ पूरी लेंथ पर अच्छी तरीके से मल्सीफाई करते हुए लगाना है ताकि हमारे बालों में मॉइस्चर और स्मूथनेस आ जाए। तो अभी स्कैल्प में तो हम लोग ने हमारे जो एम्प्यूल्स और क्रीम बाथ मिक्स करके हमने लगाया वो तो लगा ही लिया है, बट लेंथ पे आप लोग को खाली क्रीम बाथ लगाना है। तो आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, नहीं तो आप लोग क्या करोगे कि इसमें भी एम्प्यूल्स का मिक्स कर दोगे और उसके बाद में लगाओगे तो एम्प्यूल्स खाली स्कैल्प पे काम करता है, तो लेंथ पे लगा के उसका कोई मतलब नहीं निकलेगा, आप लोग का प्रोडक्ट जो है वो वेस्ट हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए, खाली आप लोग को लेंथ पर क्रीम बाथ ही लगाना है। तो क्रीम बाथ आप लोग हेयर स्पा में कोई भी ले सकते हो, एंटी Dandruff से रिलेटेड या फिर स्मूथनिंग ट्रीटमेंट से रिलेटेड कोई भी आप लोग हेयर स्पा का क्रीम ले सकते हो, बट लॉरियल का ही लेना। तो देखिए अब हमने स्टार्ट कर दिया है हमारा हेड मसाज। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि जो हमने एम्प्यूल्स का जो प्रोडक्ट है उसे स्कैल्प में लगाया है, तो उसे अच्छी तरीके से हम लोग मसाज के ज़रिए पूरे स्कैल्प में हम लोग उसे मल्सीफाई करेंगे ताकि हमारे स्कैल्प में जो भी Dandruff है और जो भी ड्राइनेस हो वो पूरी तरीके से निकल जाए। तो मसाज भी आप लोग देख सकते हो, आप लोग को ये नहीं कि आप लोग को ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से मसाज करना है, बहुत ही सॉफ्ट तरीके से आप लोग को मसाज करना है जिससे कि हमारे क्लाइंट को काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन मिले और उन्हें काफ़ी ज़्यादा आराम मिले। तो देखिए मैं किस तरह से फिंगर को बहुत ही आराम तरीके से उसे मुक कर रहा हूँ हेड मसाज, और then उसके बाद में आप लोग को बैक साइड में भी करना है। पहले फ्रंट से स्टार्ट करना है, then back में, उसके बाद में आप लोग को प्रेशर पॉइंट भी यूज़ करना है जिससे कि कोई भी हेडेक वगैरह अगर क्लाइंट को रहे तो पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। तो देखिए नेक्स्ट साइड में हम लोग आ चुके हैं। नेक्स्ट साइड में भी आप लोग को फिंगर से एकदम स्लोली तरीके से देना है और प्रेशर ज़्यादा आप लोग को नहीं देना है, प्रेशर आप लोग को लिमिटेड ही रखना है जिससे कि हमारे क्लाइंट को ज़्यादा कोई प्रेशर का प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए अब हम आ चुके हैं प्रेशर पॉइंट पर। तो हम लोग पहले फोरहेड्स को, देन उसके बाद में धीरे धीरे स्कैल्प की तरफ और फिर बैक साइड तक, फ्रंट तक, उसी तरह हमें पूरा प्रेशर पॉइंट को अच्छे तरीके से यूज़ करना है। प्रेशर पॉइंट से जो भी हेडेक से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है वो पूरी तरीके से सॉल्व हो जाता है। तो इससे आप लोग को हमारे क्लाइंट का रिलैक्सेशन भी हो जाता है, Dandruff ट्रीटमेंट भी हो जाता है और जो भी हेडेक का प्रॉब्लम रहे वो भी पूरी तरीके से क्लियर हो जाता है। हेयर स्पा में हेड मसाज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ज़रूर अच्छी तरीके से ही हेड मसाज करिए जिससे कि हमारे क्लाइंट को काफ़ी अच्छी तरीके से रिलैक्सेशन मिल पाए। तो देखिए हमने हमारा हेड मसाज पूरा प्रेशर पॉइंट के साथ में कंप्लीट कर लिया है।
अब हम आएँगे हमारे स्टीम पर। तो स्टीम आप लोग को ज़्यादा नहीं देना है, बस पाँच से दस मिनट के लिए देना है। बहुत लोग दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देते हैं, बट इतना आप लोग को नहीं देना है। तो देखिए मैं यूज़ कर रहा हूँ आइकॉनिक का स्टीम। आप लोग कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, बट मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी टूल्स हैं वो सारे आइकॉनिक के हैं। तो आप लोग देख सकते हो कि मैं ज़्यादा नहीं, बस पाँच से दस मिनट के लिए स्टीम दूंगा। आप लोग भी इतना ही ज़्यादा दीजिए, क्योंकि अगर ज़्यादा स्टीम देने से हेयर ड्राई हो सकते हैं। अच्छी तरीके से आप लोग को स्टीम देने के बाद में जो भी क्रीम है उसे पूरी तरीके से वॉश कर लेंगे और देन वॉश करने के बाद आप लोग को करना है टॉवल ड्राई। टॉवल ड्राई करने के बाद में हमें करना है cool blow dry. Blow dry जो कि आप लोग को ज़्यादा हीट नहीं देना है, बस आप लोग को नॉर्मल तरीके से जो भी हमारे हेयर्स में वाटर है उसे अच्छी तरीके से पूरा निकाल लेना है, क्योंकि हमारे हेयर्स जो भी गीले हैं उसे लेकर डायरेक्टली क्लाइंट घर नहीं जा सकते। तो आप लोग को खाली कूल ब्लो ड्राई करके जो भी हेयर में से वाटर है वो चीज़ अच्छी तरीके से निकाल लेना है। उसके बाद हम यूज़ करेंगे स्ट्रिक्स का सीरम। आप लोग लॉरियल ब्रांड का या फिर किसी ब्रांड का भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं लॉरियल का नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रिक्स का यूज़ करता हूँ, जो कि स्ट्रिक्स का सीरम काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट देता है। तो देखिए हमने अच्छी तरीके से ब्लो ड्राई कर लिया और ब्लो ड्राई करने के बाद में हम सीरम देखिए किस तरह लगा रहे हैं। आप लोग को सीरम लगाने की भी टेक्निक चाहिए, सिर्फ लेंथ में लगना चाहिए, आप लोग को स्कैल्प में लगाने की कोई ज़रूरत नहीं, लेंथ में अच्छी तरीके से लगा लीजिए। जितना ज़्यादा लेंथ में लगाओगे उतना ही बेहतरीन शाइन आएगा। तो आप लोग देख सकते हो कि हमारे रिज़ल्ट कितना बेस्ट आया है और शाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो पहले देख लिया आप लोग ने कि काफ़ी ज़्यादा ड्राई हेयर्स थे, बट अभी पूरे हेयर्स अच्छी तरीके से क्लीन हो चुके हैं और हेयर्स में एक बाउंस लुक भी आ चुका है। तो सॉफ्टनेस और ड्राइनेस को पूरी तरीके से आप लोग को ड्राइनेस हटाना है तो सॉफ्टनेस लाने के लिए आप लोग को ये हेयर स्पा यूज़ करना पड़ेगा। तो चलिए इसी तरह आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूँगा। ये हेयर स्पा का वीडियो कैसे लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और दोस्तों स्क्रीन पर जो भी वीडियो आ रहे हैं उसे देखकर आप लोग और भी ज़्यादा नॉलेज ले सकते हो। आप लोग के लिए मैं इसी तरह नए नए वीडियो लेकर आता रहूँगा जो भी हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड या फिर हेयर कट से रिलेटेड होंगे। आप लोग भी अपने प्यार बनाए रखिए और इसी तरह आप लोग प्यार देते रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.